लग करिए इस्टुडेंट्स आज हम लोग यहाँ पर जैसा कि इसका पेडिया फिन दे चुके हैं इसका मल्टी व्यू और्थोग्राफिक व्यू हम लोग आज इसकी आरम डिसकेशन करने वाले हैं इसमें यहाँ पर हम लोग को सबसे पहले इसका टॉप यू बनाना है टॉप यू बनाने के लिए यहाँ पर देखिए यह सेंटर लाइन सबसे पहले सेंटर लाइन यह दो सेंटर लाइन हम यहाँ पर बना लेंगे सेंटर लाइन बनाने पर हमको यहां पर एक पॉइंट मिल जाएगा इस पॉइंट से हमको क्या करना है सबसे पहले यह 2D यानि की 80 mm डायमेटर का एक सर्किल बनाना है इस सर्किल को बनाने के बाद इसमें हमको प्रकार यहां पर प्रकार पिंसल रखे इसके 6 बराबर पाट इसकी ही रेडियस के बराबर यहां पर 6 बराबर पाट इसके काट लेने है ठीक है 6 बराबर पाट काटने के बाद इनको हम मीट करा देंगे ति मीट होने के बाद यहां पर आपके पास यह हेग्जागोनल आ जाएगा एक्जागुनल बनाने के बाद आपको यहां पर D डाया यह जो ग्रीन सर्किल यहां पर बनाया हुआ है अंदर D डायमिटर यानि की 40 mm का डाया है रेडियस के लिए इसको हाफ कर देंगे तो 20 mm की रेडियस ले करके इस सर्किल यहां पर जनरेट कर लेंगे यहां पर हमने डीडेस यानि की त्रइड डाया है उसको बनाना है चूंकि हम लोग नट बना रहे है तो फ्रेड दाया यानि थ्रेड चर्किल जो होता है हमारा नॉम्टिल डाया के बाहर बनाते है और यह थोड़ा सा यहां और यहां से ओपन रहता इसको बनाने के बाद यह आपका इस तरह से complete हुए आएगा, टॉप यूप, टॉप यूप बनाने के बाद हमको यहाँ पर फ्रेंट यूप बनाना है, फ्रेंट यूप बनाने के लिए हम इसके projections, जैसे कि यह corners से सारे projections हम यहाँ पर, इनको projections को उपर की ओर इस तरह से खीच लेते हैं, सारे projections उपर आजाएंगे, projections आने के बाद हमें इसकी यहाँ पर height चाहिए, height के measurement जो हो इसकी nominal dia, that means d के equal to करना होता है, तो d के equal to करने के लिए यहाँ पर हमारे पास 40 mm है, तो यहाँ पर हम lines को 40-40 mm उपर के ओर कर देंगे, 40 mm आने के बाद, यह जो central line थी है हमारी, इस central line से हमको यहाँ पर chamfer की radius बनानी होती है, chamfer radius 1.5D है, 1.5D को आप calculate करेंगे, तो यह approximate 60 के आसपास आपकी आजाएगी, तो 60 mm आने के बाद आपको यहाँ पर प्रकार की नोक रखनी हो, इससे पेंसिल से आप 60 mm मार्ख कर लेंगे, फिर 60 mm से आप reverse करेंगे, इस तरह से आप यहाँ पर एक card arc जेनरेट कर लेंगे, आग जैनरेट करने के बाद, आपको यहाँ पर क्ऊरण से, इसके जो आएंगी लाइन्स, इस लाइन्स को आगे बढ़ाएंगे, आगे बढ़के यहाँ पर कट करेंगी दो पॉइंट पे, जबी कट करेंगी इसके बाद आपको यहाँ पर 30 डिग्री और यहाँ पर 30 डिग्री की एंगल जनेरेट करनेगी, इसको free hand, जो फ्री हैंड आपने top view में अल्डेडी बनाया हुआ था है, इनका जो projections यहां पर आया है, तो nominal diameter का जो projections है, वो तो hard line हो जाएगा, क्योंकि इसका यह जो corner है, यह corner इसके nominal diameter से हो करके जाएगा, क्योंकि यह length जो यह वो D के पराबर ही आएगी, यहां पर यह solid line से दिखाया जाएगा, जबकि यह thread circle जो आपका यह बहार है, कि यह बहार dotted line से यहाँ पर आपको इस तरह से नज़र आएगा, इस तरह से आपका यहाँ पर front view बन जाएगा बनने के बाद यह हमको side view बनाने के लिए इसकी जो height है, height का projection हम यहां से इस तरह से गिरा लेंगे, यहां से projections हमको मिल जाएंगे front view के, इसके बाद हमको जो बाकी के dimension है, वो हमको top view से चाहिए, तो top view के projections हो हम इस तरह से आगे बनाते हैं, और यहां पर एक line ड्रॉ करते हैं, 35 degree पर inclineded होती है, इस line पर जब इसके projection फाल होते है, वो जब गिरेंगे यहां पर, इनको गिराने के बाद इसको फिर से उपर के ले करके जाएंगे, जियहां पर आगर के आपको जैसे की यहां दिखाएद रहें, इस तरह से meet करेंगे यहां पर, meet होने के बाद, आपको यहां स दिखाई दन लगेगा, फिर इसके बाद यहाँ पर यह आख जनरेट करने के लिए, सबसे पहले हम इन दोनों को center point, इन दोनों का midpoint लेंगे, midpoint पर एक central line डाल लेंगे, इस तरह से इन दोनों का midpoint लेकर एक central line डाल लेंगे, सेंटर line डालने के बाद, सेम प्रोसेस जो हम लोगों ने यहाँ पर अपलाई किया था, 60M का arc लगा करके, 60M का arc लगाके एक point मिलेगा, फिर यहाँ पर revert arc लगा देंगे, इस तरह से हमारा यह जनरेट हो जाएगा, फिर आप यहाँ पर इस तरह से आप इसको side view को बना सकते ह सब्सक्राइब है और रिलेटेड डाटा है वो आपको इसके link के description box पे आपको मिल लियाएगा, thank you